नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 फरवरी से 28 फरवरी तुला राशिफल के बारे में। दोस्तों, खुद ब्रह्मदेव ने लिखा आपका भाग्य। अब आपको 1 फरवरी से 28 फरवरी तक अचानक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा, होगा बड़ा चमत्कार, मिलेगी बड़ी बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, स्वयं ब्रह्मदेव ने आपकी सुन ली है। आपको फरवरी 2022 के महीने में बहुत ही खुशखबरी मिलने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको अनेक से फायदे बताएंगे और किन चीज़ों से आपको सावधान रहना पड़ेगा, इनकी लव लाइफ कैसे रहेगी, करियर कैसे रहने वाला है और बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों, आपकी भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि यह 1 फरवरी से 28 फरवरी तक कैसा रहेगा आपका भाग्य, क्या-क्या आप इस दिनों में तरक्की करने वाले हैं और क्या-क्या उपलब्धि भी हासिल करने वाले हैं। दोस्तों, यह महीना आपके लिए कई बदलाव ला रहा है। मनचाही उपलब्धियां हासिल होगी। आप अपनी योग्यता और कार्यकुशलता से हर परिस्थिति को संभाल लेंगे। सरकारी मामलों में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। रुके हुए कामों में गति आएगी। दोस्तों, सुविधाओं के साथ साथ अत्याधुनिक उन्नति भी होगी। कुछ खास लोगों के साथ संपर्क बढ़ेंगे जो आपकी तरक्की में मददगार होंगे। प्रॉपर्टी बनने की महत्वपूर्ण संभावना है। साथ ही आप अपने व्यक्तित्व के प्रति भी गंभीर रहेंगे। दोस्तों, यह महीने के कुछ दिन बाद आपको आर्थिक स्थिति में सुधार होने के योग बन रहे हैं। रुके हुए या उलझे हुए पैसे की आपसी के लिए समय अनुकूल रहेगा। बच्चों की पढ़ाई, करियर अथवा शादी संबंधी गतिविधियों पर खर्चा रहेगा, उसके अच्छे नतीजे भी मिलेंगे। यह दिन प्रॉपर्टी के कामों की प्लानिंग के लिए बहुत ही अनुकूल रहेगा। सरकारी मामलों से संबंधित परेशानियां दूर हो जाएगी। दोस्तों, यह महीना आपकी कई नए कामों की योजना बनाएंगे और बहुत हद तक उन्नति और सफलता भी हासिल करेंगे। प्रभावशाली लोगों का सहयोग बना रहेगा। पारिवारिक सुख शांति के लिहाज से यह सप्ताह बहुत ही अच्छा बीतेगा। घर के बड़े लोगों की मार्गदर्शन और सानिध्य में आपके काम काफी हद तक सरल हो जाएंगे। भाइयों या रिश्तेदारों के साथ संपत्ति विवाद निपटाने के लिए अच्छा समय होगा। संबंधों में फिर मधुरता आएगी। आप मेहनत से विपरीत परिस्थितियों को अपने फेवर में करने की ताकत रखेंगे। दोस्तों, महीने की शुरुआती चुनौती भरी हो सकती है, लेकिन यह महीने के बीच में परिस्थितियां अनुकूल हो जाएगी। किसी प्रभावशाली इंसान की मदद से आपकी समस्या का उचित हल मिलेगा। दोस्तों और परिवार के सदस्य हर परिस्थिति में आपकी मदद करेंगे।
अविवाहित लोगों के लिए यह महीना खुशखबरी वाला रहेगा और देवों के देव महादेव की कृपा से आपके शादी लग जाएंगे। दोस्तों, युवाओं को 10 दिन के बाद से इंटरव्यू कंपटीशन एग्जाम में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। सरकारी कामों के लिए कोशिश कर रहे लोगों के लिए यह महीना अच्छे मौके देने वाला है। दोस्तों, यह महीना उपलब्धियों भरा रहेगा। आप जो भी मन में ठान लेंगे उसे पूरा ही कर लेंगे। साथ ही परिस्थितियां भी आपका साथ देगी। बड़े लोगों का आशीर्वाद और मार्गदर्शन से आपको उन्नति मिलेगी। दोस्तों, महीने के कुछ दिन बाद पहले ही अपने सभी कामों को व्यवस्थित करने की कोशिश करें, क्योंकि समय अनुकूल है और आपको सार्थक नतीजे हासिल होंगे और घर में मांगलिक आयोजन भी हो सकता है। दोस्तों, महीने के कुछ दिन बाद आपके कामों में गति पकड़ने लगेंगे, लेकिन साथ ही ज़्यादा मेहनत की जरूरत रहेगी। सुख सुविधाओं पर खुले दिल से खर्चा करेंगे। यह महीना आपकी योग्यता और क्षमता का भरपूर उपयोग करने का है। हालांकि इनका नतीजा हासिल करने के लिए धैर्य भी रखना पड़ सकता है। कानूनी या सरकारी मामले सूझबूझ से सुलझ जाएंगे। संतान की पढ़ाई और करियर को लेकर महत्वपूर्ण फैसले होंगे जो कि सकारात्मक रहेंगे। किसी निकट संबंधी से चल रहे वाद विवाद का समाधान आपसी सहमति से हो जाएगा। दोस्तों, और भी खुशखबरी की बात है कि यह महीना स्टूडेंट के लिए खास तौर से सकारात्मक रहेगा। अपनी मेहनत के मन मुताबिक नतीजे आपको हासिल होंगे। प्रॉपर्टी और व्हीकल से जुड़े काम पूरे हो सकते हैं। रुके हुए सरकारी मामलों में कुछ कोशिशें के जरिए हल होने की संभावना है। परिवार में शादी या अन्य कोई मांगलिक काम हो सकता है। दोस्तों, नई योजनाओं पर काम करने के लिए यह महीना अनुकूल रहेगा। अपनी योजनाओं के बारे में किसी से भी चर्चा न करें। यह महीना शुरुआती 20 दिन के बाद पहले निवेश संबंधी योजनाओं को पूरा करने के लिए अच्छा समय रहेगा और कीमती चीज़ें की खरीदारी भी होगी। दोस्तों, आपको भगवान की कृपा से आपको नए मौके मिल सकते हैं। कोर्ट केस या सरकारी मामलों के कुछ परेशानियों के बाद सुलझ जाएंगे। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई को लेकर पहले से ज़्यादा गंभीर रहेंगे। रिसर्च, साइंस, वकालत से जुड़े विद्यार्थी को विशेष सफलता हासिल होगी। भावना के बजाय प्रैक्टिकल होकर अपनी गतिविधियों को अंजाम देने में सफलता मिलेगी। नए व्हीकल खरीदारी के भी योग बन रहे हैं। उधार लिया हुआ पैसा चुकाने की योजना सफल होगी। दोस्तों, नेगेटिव में आप अक्सर अति उत्साह और जल्दबाजी से अपने बनते काम खराब कर लेते हैं। कुछ समय खुद को जांचने और परखने में भी जरूर लगाएं। दोस्तों, इस महीने को खुशी से जीने के लिए आपको अपने रूटीन और व्यवहार में वक्त के हिसाब से बदलाव लाने की जरूरत भी रहेगी। रिश्तों के मामले में सजग रहने की जरूरत है। भावनाओं के भावनाओं के बहकावे में आकर कुछ गलत फैसले भी हो सकते हैं, इसलिए कोई भी फैसला लेने से पहले उसके सभी पहलुओं पर विचार जरूर करें। इस महीने में स्टूडेंट और युवाओं को अपनी पढ़ाई और करियर को लेकर ज़्यादा चौकन्ना रहने की जरूरत है। फिजूल खर्ची पर काबू रखने की जरूरत है, वरना आर्थिक समस्या बढ़ सकती है। करीबी लोगों के साथ निजी मामलों में विश्वासघात होने की भी आशंका बन रही है। बेहतर होगा कि दूसरों के मामले में दखल देने के बजाय अपने विकास पर ही ध्यान दें। रिश्तेदारों और संबंधियों से ज़्यादा मदद की उम्मीद ना करें।
दोस्तों, सफलता की वजह से कुछ लोग आपकी बुराई करने की कोशिश करेंगे। कभी-कभी खर्चे भी बढ़ सकते हैं, इसलिए यह महीने में शुरुआत में ही फालतू खर्चों पर काबू रखना जरूरी है। अगर कहीं निवेश की योजना है तो सावधान रहें। बेहतर होगा कि इस महीने में स्थगित कर दें। आप रिश्तेदारों और दोस्तों पर ज़्यादा भरोसा करेंगे तो धोखा भी हो जाएगा, इसलिए अपनी कोशिशों और योजनाओं को ही प्राथमिकता दें। दोस्तों, व्यवसाय में बिजनेस के नज़रिए से यह महीने तरक्की देने वाला रहेगा। नई उपलब्धि हासिल होगी। विस्तार संबंधी योजना पर भी काम शुरू होगा, लेकिन शेयर मार्केट और जोखिम भरे कामों से सोच समझकर ही पैसा लगाएं। करीब आधा महीना बीतने के बाद कुछ चुनौती आएगी, हालांकि आप डटकर उनका मुकाबला करने में भी समक्ष रहेंगे। पार्टनरशिप के बिजनेस में आपके हुनर और नॉलेज से तरक्की मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों को अपने योगदान की वजह से विदेश जाने की भी मौका मिल सकते हैं। सरकारी मामलों से जुड़े बिजनेस में किसी भी तरह के अनैतिक कामों से दिलचस्पी न लें। यह महीना आपके लिए व्यावसायिक उपलब्धियां वाला रहेगा। आप अपने बिजनेस में जिस तरह के बदलाव लाने की कोशिश कर रहे थे, अब उसका अनुकूल समय आ गया है। यह महीने की शुरुआत में ही विस्तार संबंधी योजना पर काम होगा, लेकिन शेयर और तेजी मंदी से जुड़े लोग सावधान रहें। नौकरी पेशा लोग अपने टारगेट हासिल करने में सफल रहेंगे। व्यवसायिक नजरिए से यह महीने आपके लिए तरक्की के साथ सफलता देने वाला भी रहेगा। अधिकारियों और राजनीतिक लोगों से अपने कॉन्टैक्ट मजबूत बनाएं, ये आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होंगे। दोस्तों, कभी-कभी बिजनेस में जल्दबाजी में लिए गए फैसले गलत हो सकते हैं। कोई भी व्यवसायिक निवेश करने से पहले अच्छे से जांच पड़ताल जरूर कर लें। इस वक्त कोई भी आर्थिक जोखिम उठाना आपके लिए ठीक नहीं है। सरकारी नौकरी करने वाले लोग किसी भी तरह का जोखिम लेने से परहेज करें। गैर कानूनी कामों में भी दिलचस्पी न लें। वहीं बात करें तो लव लाइफ की, दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। साथ ही आपसी समझ से घर की व्यवस्था बेहतर बनाकर रखेंगे। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ संबंध में मधुरता रहेगी। विवाह योग्य लोगों के लिए यह महीना शुभ समाचार लेकर आएगा। युवाओं को प्रेम संबंध एक हद तक रखने की जरूरत है। ज़्यादा व्यस्त रहने की वजह से घर परिवार के प्रति लापरवाह न रहें। पति पत्नी को खास तौर से आपसी सामंजस्य रखना जरूरी है। इसका नकारात्मक नतीजा घर की व्यवस्था पर पड़ सकता है। कुछ पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी और फिर संबंधों में नजदीकियां आएगी। प्रेम प्रसंग बनेंगे, लेकिन अपने पारिवारिक और व्यावसायिक जीवन पर इसका नकारात्मक असर न पड़ने दें। आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो दोस्तों, सेहत में छोटी-छोटी परेशानियां रहेगी। डायबिटीज और ब्लड प्रेशर की समस्या वाले लोग ज़्यादा सावधान रहें। हालांकि आप अपने रूटीन और खान-पान के व्यवस्थित रखने पर काफ़ी हद तक परेशान से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य में देखा जाए तो यह महीने के बीच सेहत का खास रखें ध्यान। बदहजमी, कब्ज और पेट खराब होने जैसी समस्या बढ़ सकती है। व्यवस्था के बावजूद कुछ समय कसरत और योगा मेडिटेशन के लिए भी जरूर निकालें। इस समय प्रकृति इलाज करने से सेहतमंद और ऊर्जावान रहेंगे।
दोस्तों बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों शुक्रवार के दिन सुबह उठते ही माँ लक्ष्मी को नमन कर स्नान कर स्वच्छ सफेद या गुलाबी वस्त्र धारण करें। इसके बाद श्रीयंत्र व माँ लक्ष्मी के चित्र के सामने खड़े होकर श्री सत्तू का पाठ करें। अगर संभव हो तो कमल का पुष्प माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर देंगे और आपके जीवन खुशियों भरा रहेगा। दोस्तों आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक छः है। दोस्तों भगवान ब्रह्मा का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय ब्रह्मदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।